सबसे पहले तो मैं Viva Video को खोल लेना, आपने ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद आपने क्रिएट के ऊपर क्लिक करना है। क्रिएट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपकी गैलरी खुल जाएगी। अब यहाँ पर वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना है, जो जो वीडियोज़ होंगी वो सारी शो हो जाएंगी। अब मैं यहाँ पर आपको क्रॉप करके दिखाऊंगा और Trim करके दिखाऊंगा। जैसे मैं ये वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ, 52 सेकंड्स की है, लेकिन नेक्स्ट करेंगे। अब देखो इसके ऊपर लोगोज़ भी आ रहे हैं, कुछ लिखा भी आ रहा है और ये सारी चीज़ें आ रही हैं। तो इनको जब हमने हटाना है, सबसे पहले क्या करना है, आपने कैनवस के ऊपर क्लिक कर देना। ये कैनवस आ गया। कैनवस के ऊपर क्लिक करके आपने जो है इसको सिक्सटीन रेशियो नाइन वाली में कर देना। जैसे ही सिक्सटीन रेशियो नाइन वाली में करोगे तो क्या होगा, ये उस वाला साइज़ आपको शो कर देगा। इसके बाद आपने इसी स्क्रीन के ऊपर यहीं पर ही इसको जूम कर देना है, जूम कर देना है। तो ऐसे जूम करते जाओगे तो ये पिक्चर जो है बड़ी होती जाएगी। अब ऊपर वाले जो लिखे हुए हैं सारे, उनको हटाने के लिए हम उतनी जूम कर देंगे जहाँ तक ये पूरी फिट हो जाए। अब इतना आ गया। अब इसके बाद हमने यहाँ टिक कर देना, ओके। जैसे ही ओके कर दिया, अब देखो आपकी वीडियो जो है वो चल रही है। ऊपर से लोगो हट गए हैं, साइड से हट गए हैं, ठीक है। अब थोड़े थोड़े से जो रह गए हैं लोगो, उसको हटाने के लिए मैं बताता हूँ क्या करना है। नीचे जो टेक्स्ट एंड एफएक्स लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसमें जो फोर्थ ऑप्शन आ रही है मोज़ेक की, इसको क्लिक कर देना है और सबसे फर्स्ट वाली ब्लर वाली सिलेक्ट कर देनी है। जैसे ही इसको सिलेक्ट करोगे यहाँ पर ब्लर की ऑप्शन आ जाएगी। अब इसको उठाकर हमने वो कॉर्नर के ऊपर ले जाना है जहाँ पर ब्लर आ रहा था। अब इसका साइज़ छोटा कर देना है जितना हमारा टेक्स्ट हमें चाहिए हट वो ब्लर करने के लिए। जैसे मैंने इतना कर दिया, अब ये हो गया। अब इसको ओके कर देना है, ठीक है। और इसको यहाँ से ड्रैग कर कर लास्ट तक ले जाओ जहाँ तक हमारी वीडियो है, ताकि ये हर एक सारी वीडियो में इतना सारा गायब हो जाए। अब देखो सारी जगह पर जो ब्लू ब्लू था वो सारा ब्लर हो गया, ठीक है। अब एक है आपकी राइट साइड के ऊपर कॉर्नर के ऊपर, तो इसका क्या करूँगा मैं, नीचे इसी को सिलेक्ट कर कर नीचे देखो डुप्लीकेट लिखा हुआ है, डुप्लीकेट के ऊपर क्लिक कर दूंगा तो इसका एक डुप्लीकेट और आ जाएगा। तो इसको मैं ड्रैग करूँगा, इसको मैं राइट कॉर्नर की तरफ ले जाऊँगा। तो ये भी अगर हम वीडियो को आगे निकाल कर देखेंगे तो ये भी ब्लर हो जाएगी, ठीक है। इतना ये तो आपका था ब्लर करने के लिए, जो अगर इधर उधर ब्लर है। अगर आपने Trim करनी है तो यहाँ से पहले वापस आ जाओ। वापस आने के बाद जहाँ से हमने Trim करनी है, सपोज़ मैंने ये पीछे आपका टिकटॉक लिखा आ रहा है, इसको हटाना है, तो मैं यहाँ तक जाऊँगा, क्लिप edit में दोबारा जाऊँगा, क्लिप edit में नीचे लिखा हुआ है स्प्लिट, स्प्लिट के ऊपर क्लिक कर दूँगा।
जैसे स्लिप स्प्लिट के ऊपर क्लिक किया तो ये वीडियो जो है दो क्लिप्स में हो गई। अब जो क्लिप्स मेरा अननेसेसरी है मैं उसे सेलेक्ट कर कर नीचे डिलीट की ऑप्शन है, डिलीट कर दूंगा। अब ये जो है आपका क्लिप सिर्फ यहीं तक है। पहले ये 50 से प्लस था, अब ये 46 सेकंड की रहेगी। सपोज़ ऐसे ही आगे है तो मैं इसको वीडियो को आगे ले जाऊंगा। जैसे ये पाँच सेकंड तक चली, पाँच सेकंड तक मैंने काटना है तो यहीं तक ले जाकर स्प्लिट के ऊपर क्लिक कर दूंगा। तो ये भी आपकी दो इमेजेस, दो क्लिप्स में बन जाएगी। जो क्लिप मुझे डिलीट करना है ये उसके ऊपर ले जाकर मैं डिलीट के ऊपर क्लिक कर दूंगा, तो ये भी जो है आपकी डिलीट हो जाएगी। लेकिन ये ध्यान देना है, अब जैसे ही मैंने ये डिलीट किया तो नीचे जो हमारे स्टिकर वगैरह थे वो भी साथ में डिलीट हो गए, यानी कि जो मोज़ेक हमने धुंध धुंध ब्लर किया था वो ऑप्शन भी डिलीट होगी। तो इसको वापस लाने के लिए मैं अंडू कर दूंगा। अंडू करने के लिए ये हमारे डिलीट हो गए। तो उसके लिए अगर वापस जाना पड़ेगा हमें कहाँ पर, नीचे टेक्स्ट एंड एफएक्स के ऊपर। तो इनको भी पहले जो है यहाँ से हटाकर वापस लेके जाना पड़ेगा क्लिप से, जहाँ से हमने क्लिप काटा है। ठीक है, हाँ मैं वापस जाऊँगा क्लिप edit में। अब अगर इसको डिलीट करूँगा तो हमारे नीचे वाले ब्लर वाले इफ़ेक्ट नहीं पड़ेंगे। अब उसको इनके बराबर का साइज़ कर देंगे। ठीक है, अब देखो आपके आगे से भी क्लिप काट दिया हमने और बैक साइड से भी क्लिप काट दिया और ऊपर से ब्लर भी कर दिया। और इसके बाद आपने सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। सेव के ऊपर क्लिक करने के बाद ये सारे साइज़ आ जाते हैं। तो हमने सबसे छोटा साइज़ रखना है नॉर्मल 480 पिक्सल, इसके ऊपर क्लिक कर देना है तो आपकी वीडियो जो है वो रेंडर होनी शुरू हो जाएगी, यानी कि इसकी आउटपुट आनी शुरू हो जाएगी। इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, जितने बड़े साइज़ की वीडियो होगी उतना टाइम लग जाएगा। बस इतना सा काम था इसमें। अब ये जब हो जाएगी कंप्लीट तो अपने आप चल पड़ेगी।
ਤੀਵੀਂ ਕਹੂਗੀ ਤੀਵੀਂ ਮਗਰ ਲੱਗੋਗੇ।